Gujarat में चुनाव की तारीखों का इंतजार आज खत्म हो गया। Gujarat विधानसभा चुनाव के लिए तारीखों का ऐलान हो चुका है। चुनाव आयोग ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया है। Gujarat में इसी साल विधानसभा के चुनाव होंगे। राज्य में दो चरणों में होगा मतदान। तो कैसी है Gujarat में चुनाव आयोग की तैयारी और किस किस तारीख को डाले जाएँगे वोट, देखते हैं ये खास रिपोर्ट।
Gujarat में चुनावी बिगुल बज चुका है। चुनाव आयोग ने दो चरणों में मतदान कराने का ऐलान कर दिया है। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने तारीखों की घोषणा करते हुए कहा कि Gujarat विधानसभा चुनाव दो चरणों में होगा। एक दिसंबर को पहले चरण के लिए वोटिंग होगी तो वहीं दूसरे चरण के लिए राज्य में पाँच दिसंबर को वोट डाले जाएँगे, जबकि चुनाव के नतीजे आठ दिसंबर को सबके सामने होंगे। Gujarat में आज से चुनाव आचार संहिता लागू हो गई है। चुनाव आयोग ने एक बड़ा ऐलान किया है। आयोग के अनुसार इस बार के Gujarat चुनाव में किसी भी मतदाता को शिकायत करने पर 100 मिनट में जवाब दिया जाएगा। सी विजिल ऐप पर वोटर शिकायत कर सकते हैं। Gujarat में दो चरणों में होगा मतदान। एक दिसंबर को पहले चरण के लिए वोटिंग होगी, पाँच दिसंबर को दूसरे चरण के लिए वोट डाले जाएँगे। Gujarat की मतदाता सूची के अनुसार राज्य में चार करोड़ नब्बे लाख नवासी हजार सात सौ पैंसठ मतदाता पंजीकृत हैं। कुल मतदाताओं में दो करोड़ तिरपन लाख छत्तीस हजार छह सौ दस पुरुष और दो करोड़ सैंतीस लाख इक्यावन हजार सात सौ अड़तीस महिला मतदाता पंजीकृत है। कुल ग्यारह लाख बासठ हजार पाँच सौ अट्ठाईस नए मतदाता पंजीकृत हुए हैं, जबकि इसमें चौदह सौ सत्रह ट्रांसजेंडर वोटर शामिल है। निर्वाचन आयोग के मुताबिक कुल चार करोड़ इक्यानवे लाख वोटर हैं। चार लाख साठ हजार मतदाता पहली बार वोट डालेंगे। राज्य में कुल पाँच लाख एक हजार सात सौ बयासी पोलिंग स्टेशन, एक सौ बयालीस मॉडल मतदान केंद्र का इंतजाम हुआ है। चुनाव आयोग के मुताबिक Gujarat में एक सौ बयालीस सामान्य, सत्रह एससी और तेईस एसटी निर्वाचन क्षेत्र हैं। Gujarat में चार करोड़ नब्बे लाख मतदाता मतदान करेंगे। एक सौ बयासी सदस्यीय Gujarat विधानसभा का कार्यकाल अगले साल 18 फरवरी को समाप्त हो रहा है। हिमाचल प्रदेश के लिए मतगणना की तारीख को मतदान के करीब एक महीने के बाद रखते हुए आयोग ने साफ कर दिया है कि Gujarat के लिए भी वोटों की गिनती 8 दिसंबर को होगी। चुनाव के ऐलान के साथ ही Gujarat में अधिसूचना लागू हो गई है। 14 नवंबर तक उम्मीदवार नामांकन दाखिल कर सकते हैं और नामांकन वापस लेने की आखिरी तारीख 17 नवंबर है। Gujarat में एक सौ बयासी सीटों के लिए 2017 में भी दो चरणों में चुनाव हुए थे। 25 अक्टूबर 2017 को चुनाव तारीखों का ऐलान हुआ था। पहले चरण में नवासी और दूसरे चरण में तिरानवे सीटों पर वोटिंग हुई थी। db live ki report.